नमस्कार, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं CHANAKYA PARI पर। आज के इस सेशन में हम MPPSC Pre की यूनिट फोर का टेस्ट की चर्चा करेंगे, जो कि मार्वलस इंस्टीट्यूट इंदौर द्वारा आयोजित कराया गया था। इससे पहले भी हमने तीन यूनिट के टेस्ट के वीडियो डाल रखे हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप अभी चैनल पर जाकर वीडियो सेक्शन में जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं। और आज हम शुरू करते हैं हमारा आज का टेस्ट। हम चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल उच्च उपज देने वाले कार्यक्रम का हिस्सा नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, जो दालें थी वो फसल उच्च उपज देने वाले किस्म का कार्यक्रम का हिस्सा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, सुधार के बाद की अवधि में कृषि के विकास में गिरावट के मुख्य कारण क्या थे? तो कृषि में सार्वजनिक और सामान्य निवेश में महत्वपूर्ण गिरावट, तो ये भी एक कारण था। घटते खेत का आकार, खेतों का आकार वो घटता जा रहा था, तो वो भी एक सही कारण था। और नई प्रौद्योगिकी को विकसित करने में भी विफलता हुई थी। तो इस प्रकार ये जो तीनों ऑप्शन सही है, तो उपरोक्त सभी होगा इसका आंसर, यानी कि तीनों कारण कृषि के विकास में फेल हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, हरित क्रांति से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। आधुनिक उपकरणों और तकनीकों को शामिल करके कृषि उत्पादन बढ़ाना, गेहूं की नई उपज उच्च उपज देने वाली किस्मों को प्रोफेसर नॉर्मन बोरलॉग द्वारा विकसित किया गया था और कई देशों द्वारा अपनाया गया था। तो ये दोनों ही ऑप्शन सही है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, एक और दो दोनों दोनों सही है, जो दोनों हरित क्रांति के कारण हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, हरि निम्नलिखित में से किसे भारत में शुरू किए गए भूमि सुधारों के हिस्से के रूप में शामिल किया गया है? बिचौलियों का उन्मूलन, इसे भी शामिल किया गया है, किराएदारी सुधार को भी शामिल किया गया है और कृषि का पुनर्गठन भी शामिल किया गया है। इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, हरित क्रांति से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। सरकार द्वारा अतिरिक्त भूमि का अधिग्रहण किया गया और भूमिहीनों के बीच पुनर्वितरित किया गया। और दूसरा ऑप्शन है, पहली एफ वाई पी अवधि के दौरान सभी राज्यों में सीलिंग कानून पारित किए गए थे। तो इसका जो हमारा ये ऑप्शन एक ही सही होगा, तो इसलिए हमारा सही, सही हो जाएगा ऑप्शन ए, केवल एक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन काश्तकारी सुधारों के तहत एक उपाय नहीं था? किराए का विनियमन, कार्यकाल की सुरक्षा, किराएदारों के स्वामित्व का अधिकार। तो इनमें ये तीनों उपाय थे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है हमारा सातवां, निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे अधिक सिंचाई कवरेज है? तो सबसे अधिक जो सिंचाई है वो पंजाब में है, क्योंकि अधिकतर जो बांध है वो पंजाब में बड़े बड़े बांध बने हुए हैं और जो नहरें अधिकतर आई है और जो नदियाँ भी पंजाब में बह रही है, पांच आबों का समूह भी कहते हैं पंजाब को, जो पांच नदियाँ थी जिनमें से तीन नदियाँ अभी जो वर्तमान पाकिस्तान के पंजाब में चली गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, उच्चतम से निम्नतम सिंचाई के कवरेज के सही क्रम की पहचान करनी है, यानी कि किस राज्य में सबसे अधिक सिंचाई होती है, उसके बाद किसमें कम, उसके बाद किसमें कम। तो सबसे पहले हो जाएगा पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और बिहार, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। सबसे ज़्यादा सिंचाई पंजाब में, फिर हरियाणा में, फिर उत्तर प्रदेश, फिर बिहार में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन हरित क्रांति की रणनीति का हिस्सा था?
अधिक उपज देने वाली किस्म के बीज, रासायनिक उर्वरक और कीटनाशक, सिंचाई और उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। जो ये तीनों थे ये हरित क्रांति की रणनीति के हिस्सा ही थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, हरित क्रांति से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। हरित क्रांति ने सुनिश्चित किया कि कोई क्षेत्रीय असमानता ना हो, सभी खाद्यान्नों और व्यावसायिक फसलों के उत्पादन में वृद्धि हुई। तो ऑप्शन क्वेश्चन दस का आंसर सही हो जाएगा हमारे ऑप्शन ए, केवल एक ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महासागरीय धाराओं को प्रभावित करने वाले निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पृथ्वी का घूर्णन, हवा का दबाव, महासागरीय जल घनत्व, पृथ्वी क्रांति। तो इनमें से सही ऑप्शन कौन से है? तो इसके पहला, दूसरा और तीसरा ही सही है, चौथा गलत है, तो ऑप्शन बी सही हो, सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से किसी सूर्य की ऊर्ध्वाधर किरणें कभी नहीं मिलेगी। आप सभी को पता होगा कि सूर्य जो है ऊपर में कर्क रेखा तक आता है और नीचे मकर रेखा तक जाता है और उससे ऊपर नहीं जाता है। तो कर्क रेखा में, भारत में कर्क रेखा के ऊपर इन चारों ऑप्शन में से सिर्फ श्रीनगर स्थित है। बाकी ये जो तीनों शहर है, चेन्नई, मुंबई, तिरुवनंतपुरम, ये कर्क रेखा से नीचे है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। श्रीनगर को ऊर्ध्वाधर किरण कभी नहीं मिलेगी क्योंकि जो सूर्य है वो ऊर्ध्वाधर कर्क रेखा तक ही जाएगा, उसके बाद वापस रिटर्न हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौराष्ट्र में सूर्योदय का संभावित समय क्या होगा यदि अरुणाचल प्रदेश में सूर्योदय का समय सुबह छः बजे होगा? तो इसमें दो घंटे का फ़र्क आ जाएगा। तो अगर सुबह सूर्योदय अरुणाचल प्रदेश में छः बजे हो रहा है तो सौराष्ट्र में सुबह आठ बजे होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेड क्लिफ रेखा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। तो रेड क्लिफ रेखा जो है वो भारत और पाकिस्तान के बीच में अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डुरंड रेखा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, तो डुरंड रेखा अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। जो डुरंड रेखा है वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत का स्थायी अनुसंधान केंद्र दक्षिणी गंगोत्री स्थित है। महान हिमालय, हिंद महासागर, अंटार्कटिका या अरब सागर, तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, अंटार्कटिका में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत का कौन सा राज्य अन्य राज्यों की सबसे बड़ी सीमाओं को छूता है? आंध्र प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। तो इसका सही आंसर उत्तर प्रदेश हो जाएगा। जो उत्तर प्रदेश है वो पूरे भारत में सबसे अधिक राज्यों की सीमा को उत्तर प्रदेश छूता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार दक्षिणी राज्यों में से आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु जो भारतीय राज्यों का अधिकतम संख्या के साथ सीमा साझा करते हैं, यानी कि इन चारों में से बताना है कि कौन जो है वो अधिक राज्यों के साथ सीमा साझा करते हैं। तो हम आंध्र प्रदेश की देख लेते हैं सबसे पहले। तो आंध्र प्रदेश के ऊपर में आ जाएगा तमिलनाडु, तेलंग सॉरी तेलंगाना आ जाता है ऊपर में, और उसी की तेलंगाना से साइड में थोड़ा या तो उसको उत्तर पूर्व मान सकते हैं या उत्तर उत्तरी मान लो, तो उसमें भी छत्तीसगढ़ और उड़ीसा आ जाते हैं आंध्र प्रदेश के। और उसके नीचे आ जाता है आंध्र प्रदेश के पश्चिम में आ जाएगा कर्नाटका और दक्षिण में आ जाएगा तमिलनाडु। इस प्रकार पांच राज्य आंध्र प्रदेश से जुड़ते हैं। अगला है हमारा कर्नाटक। तो कर्नाटक से कर्नाटक से देख लेते हैं, तो कर्नाटक के पश्चिम में तो आ गया गोवा, और उत्तर में आ गया महाराष्ट्र, और पूर्व में तेलंगाना और आंध्र प्रदेश दोनों हैं, और दक्षिण में केरल और तमिलनाडु है। तो इस प्रकार कर्नाटका के छः राज्य छूते हैं। और बचे हुए हैं हमारे पास केरल और तमिलनाडु। तो केरल और तमिलनाडु दोनों एक दूसरे की सीमा को छूते हैं, और ऊपर केरल कर्नाटका की सीमा को छूता है और तमिलनाडु। तो इन दोनों में से जो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा आंध्र प्रदेश और कर्नाटका, यानी कि सी सही हो जाएगा। ये ज़्यादा राज्यों की सीमा को छूते हैं, केरल तमिलनाडु कम के छूते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अगला नाइनटीन नंबर का, डंकन दर्रा के बीच स्थित है। जो डंकन दर्रा है वो के इनके बीच स्थित है? दक्षिण और लिटिल अंडमान, उत्तर और दक्षिण अंडमान, उत्तर और मध्य अंडमान और अंडमान और निकोबार। तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा दक्षिण और लिटिल अंडमान, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। जुड़वा शहर कौन से हैं? दिल्ली और फरीदाबाद, मुंबई और पुणे, हैदराबाद और सिकंदराबाद, बेंगलोर और मैसूर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सिकंदराबाद और Hyderabad, option C. Next question है, किस राज्य को भारत की चीनी का कटोरा कहा जाता है? तो उत्तर प्रदेश को भारत की चीनी का कटोरा कहा जाता है, क्योंकि यहाँ सबसे अधिक जो है वो गन्ना की मिलें हैं और शक्कर कैसे बनती है तो वो गन्ना से बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, मैकमोहन रेखा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। जो मैकमोहन रेखा है वो भारत और चीन के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंचा बांध है भाखड़ा दामो, नागार्जुन सागर बांध और हीराकुंड बांध या टिहरी डैम। तो सबसे ऊंचा जो भारत का है वो टिहरी डैम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र मन्नार की खाड़ी के सबसे नज़दीक है? ऑप्शन है हमारे पास तमिलनाडु, केरल, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश। जो तमिलनाडु जो है वो कर्नाटक मन्नार की खाड़ी के सबसे निकट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें जो अंडमान निकोबार और द्वीप समूह के बारे में सही है। यह भूमध्य रेखीय जलवायु का आनंद लेता है। यह भारत का एकमात्र स्थान है जहां ज्वालामुखी स्थित है, तो ये भी सही है, भूमध्य रेखा पर आ गया है अंडमान। और आठ चार से शुरू होता है, आठ चार से तो मेन भूमि शुरू होती है भारत की। और यह भारत का एकमात्र स्थान है जहां ज्वालामुखी स्थित है, तो ये भी बिल्कुल सही है। भारत का ज्वालामुखी सिर्फ अंडमान निकोबार में है। और ये भारत का एकमात्र स्थान है जहां मूंगा बिस्तर पाया जाता है, यानी मूंगा यानी कि इसका इंग्लिश में वर्जन दे रखा है कोरल रीफ, ये कोरल बेड। तो जो कोरल रीफ है वो अंडमान निकोबार में के बजाय कहाँ पाई जाती है? वो लक्षद्वीप में पाई जाती है। तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा, तो एक और दो दोनों सही, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे दक्षिणी पर्वत श्रृंखला है? Nilgiri hills, Annamalai hills, Nallamala hills और इलायची हिल्स। तो हमारा जो भारत की सबसे दक्षिणी पर्वत श्रृंखला है वो कार्डमम है, और कार्डमम को ही इलायची की पहाड़ी कहते हैं। तो इस हमारा जो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ये मिस प्रिंटिंग हुआ है या ऑप्शन डी आएगा तो डी सही हो जाएगा। हमसे इनका क्रम भी जमाने की पूछ सकता है, तो इसका क्रम क्या होगा? सबसे पहले आएगी हमारी मैं दक्षिण से उत्तर की ओर बता रहा हूँ, तो सबसे नीचे आती है कार्डमम की आती है, कार्डमम के बाद अन्नामलाई आएगी, अन्नामलाई के बाद नीलगिरी आएगी, नीलगिरी के बाद शेवरोई की पहाड़ियाँ आएगी और शेवरोई के बाद जवादी और जवादी के बाद पालकोंडा रेंज आएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना, यानी चोटियाँ और वो किस पहाड़ पर स्थित है? जो धौलागिरी है वो हिमालय पर स्थित है, तो ए का हो जाएगा हमारे चार। और जो गुरु शिखर है वो अरावली पर स्थित है, तो पाँच। और धूपगढ़ जो है वो सतपुड़ा रेंज में स्थित है, सतपुड़ा कहाँ पे? दो पे है। और जो डोडा बेट्टा है वो नीलगिरी हिल्स पे है। तो हमारा ऑप्शन हो गया चार पाँच दो एक। तो कहाँ और किस ऑप्शन मिल रहा है? ये ऑप्शन सी में मिल रहा है, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सह्याद्री का पारंपरिक नाम क्या है? पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, अरावली या बर्बर और नागार्जुन पहाड़ियाँ। तो इसका जो सह्याद्री है वो पश्चिमी घाट का हिस्सा है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिमी घाट की पूर्वी ढलानों पर कम वर्षा क्यों होती है? सीधा पश्चिमी तट, शीतकालीन अवसाद की कमी या उनका लेवार्ड लोकेशन या घाटों की ऊंचाई। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, उनका जो लोवार्ड लोकेशन है उसकी वजह से वहाँ पर जस्ट कम वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र विंध्य रेंज के उत्तर में ज्वालामुखी अपलैंड को संदर्भित करता है? यानी कि किसका निर्माण ज्वालामुखी से हुआ और विंध्य रेंज के ऊपर? तो मालवा का पठार, छोटा नागपुर पठार, दक्कन ट्रैप या महादेव हिल्स। जो मालवा का पठार है ये ज्वालामुखी उद्गार से निर्मित हुआ है, तो इसलिए यहाँ पर काली मिट्टी सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र शेर की पूंछ वाले मकाक के लिए प्रसिद्ध है? आंध्र प्रदेश के पूर्वी घाट, केरल के पश्चिमी घाट, उत्तर भारत की शिवालिक पहाड़ियाँ या उत्तर पूर्वी भारत की पहाड़ियाँ। तो इसके सही आंसर हो जाएगा केरल के पश्चिमी घाट, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा युग में सही सुमेलित नहीं है? मेरी हिल्स अरुणाचल प्रदेश, ये बिल्कुल सही है। मिकिर हिल्स असम, ये भी बिल्कुल सही है। लुशाई हिल्स वो मिजोरम में, ये भी सही है। अबोर हिल्स त्रिपुरा, ये गलत है। जो अबोर हिल्स है वो अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। जो याद रखना, Abor hills Arunachal Pradesh. Next question है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा कारण भारत के उष्णकटिबंधीय जलवायु का प्रेरक कारक है? ऑप्शन है हमारे पास जेट धाराओं का मौसमी प्रभाव, इसके उत्तर में हिमालय की अवस्थिति, हिंद महासागर का अत्यधिक शक्तिशाली प्रभाव, ये एशियाई भूभाग का भाग होने के कारण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो हमारे उत्तर में हिमालय स्थित है, इस कारण भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय जलवायु है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा क्षेत्र एशियाई जंगली गधे के लिए जाना जाता है? ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन है हमारे पास कच्छ का रण, बघेलखंड, सुंदरबन या शिवालिक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो कच्छ का रण है यहाँ पर एशियाई जंगली गधे पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, हिल स्टेशन का ऊंचाई के क्रम में उनके सही कालक्रम का चयन करना है, तो उन्हें उनकी ऊंचाई के हिसाब से सही जमाना है हमको। तो ऑप्शन देख लेते हैं, दार्जिलिंग, श्रीनगर, लेह, शिमला, श्रीनगर, दार्जिलिंग, शिमला, लेह, श्रीनगर, लेह, शिमला, दार्जिलिंग, या फिर शिमला, श्रीनगर, लेह, दार्जिलिंग। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, श्रीनगर, दार्जिलिंग, शिमला और लेह। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो ये तो नॉर्मल क्वेश्चन है, आप सभी को पता होगा। इसका आंसर गुजरात सही है, जो गुजरात राज्य इसकी तटरेखा सबसे लंबी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, सुमेलित करना है, नहीं सुमेलित नहीं करना है, इसमें लिख रखा है सुमेलित नहीं है। तो जास्कर रेंज कश्मीर, धौलाधर रेंज हिमाचल प्रदेश, सिंगलीला रेंज, तो ये गलत है। सिंगलीला जो सिंगलीला रेंज पाई जाती है वो वेस्ट बंगाल में पाई जाती है, यानी कि जास्कर रेंज कश्मीर में स्थित है, धौलाधर हिमाचल प्रदेश में है और कुमाऊं रेंज उत्तराखंड में, लेकिन जो सिंगलीला रेंज है वो वेस्ट बंगाल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, हिमालय में कश्मीर घाटी किन श्रेणियों के बीच में स्थित है? यानी जो कश्मीर घाटी है वो किसके बीच में स्थित है? ये जो कश्मीर घाटी है वो पीर पंजाल और जास्कर के बीच में स्थित है, यानी कि उत्तर में जास्कर है, बीच में कश्मीर घाटी है और फिर उसके दक्षिण में पीर पंजाल है। तो जास्कर और पीर पंजाल ऑप्शन सी सही हो जाएगा। जास्कर के ऊपर लद्दाख आ गया है और इधर पीर पंजाल के इधर एलओसी वाला क्षेत्र पीओ के आ गया है, तो ये याद रखिएगा, जास्कर और पीर पंजाल के बीच में कश्मीर घाटी स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो यानी बांध और उनके राज्य से सम्मिलित करना है, यानी कौन सा बांध किस राज्य में बना हुआ है। तो बांध है हमारे पास मालाप्रभा, मालाप्रभा राज्य जो है ये कर्नाटका में बना हुआ है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीन। पनाम बांध जो है वो गुजरात में बना हुआ है, तो इसका सही हो जाएगा दो। और पोचम पान, पोचम पान जो है आंध्र प्रदेश में, तो इसका हो जाएगा एक। और अपर पेन गंगा जो है वो महाराष्ट्र में ही है, तो इसका ये सामने ही तो हो जाए तो तीन दो एक चार, तो तीन दो एक चार हमारा ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है? ऑप्शन है पास महानदी, कावेरी, ताप्ती और गोदावरी। जो ताप्ती नदी है वो बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है, वो खंबात की खाड़ी में गिरती है, यानी अरब सागर में गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, डेल्टा बनाने वाली नदियों के समूह का पता लगाए, यानी कि मैं आपको बता देता हूँ डेल्टा और एस्टूरी एस्चुरी जो पश्चिमी घाट की तरफ जाकर नदियाँ मिलती है, जो अरब सागर में नदियाँ मिलती है वो डेल्टा नहीं बनाती है, वो एस्चुरी बनाती है। और जो बंगाल की खाड़ी में गिरती है वो डेल्टा बनाती है। और डेल्टा और एस्चुरी ये है कि डेल्टा जो होता है वो अपने रास्ते में जो जैसे नदी आ रही है तो यहाँ से नदी का रास्ता ऐसे वितरिका बना लेती है नदी, अलग अलग रास्ते में जाकर फिर जाकर समुद्र में मिलती है, तो वहाँ पर जो बीच में ये जगह बन जाती है इनको डेल्टा बोलते हैं। और एस्चुरी जो है जैसे कि ये नदी आ रही है और यहाँ पर खाड़ी है तो डायरेक्ट सीधी गिरेगी, वो ऐसे अपने मार्ग को वितरित नहीं करेगी।
तो इसमें हम ऑप्शन देख लेते हैं, हमारे पास ऑप्शन क्या क्या है, गोदावरी, नर्मदा और महानदी। तो इसमें जो नर्मदा है वो एस्चुरी का निर्माण करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, इसमें भी नर्मदा है, बी में भी, डी में भी नर्मदा है, सी में गोदावरी, कावेरी, महानदी, गोदावरी, कावेरी, महानदी, ये तीनों बंगाल की खाड़ी में गिरती है इधर, तो ये सही हो जाएगा हमारे पास, ऑप्शन सी सही हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट और उसके साथ में राज्य को, यानी कि कौन सा पावर प्लांट कौन से राज्य में स्थित है। तो इसके हम देख लेते हैं। चलिए, हमारे पास डैम है कडाना का hydro electric power plant, Kadana, जो कडाना का हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट है ये गुजरात में स्थित है। तो ऑप्शन ए का तो सही हो जाएगा हमारे दो। काली नदी, काली नदी जो है वो कर्नाटका में स्थित है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा तीन सही हो जाएगा। जो मचकुंड है वो आंध्र प्रदेश में है, तो इसका एक हो जाएगा। और वैतरणा जो है वो महाराष्ट्र में ही है, तो इसका चार हो जाएगा। तो कोड हो रहा है हमारे पास दो तीन एक चार, तो दो तीन एक चार कहाँ मिल रहा है, ऑप्शन बी में मिल रहा है, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, बगलिहार जल विद्युत परियोजना निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? ब्यास, चिनाब, रवि और सतलुज। जो बगलिहार जल विद्युत परियोजना है वो चिनाब नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्मा नदी का निर्माण किसके द्वारा होता है? तो पद्मा नदी का जो निर्माण होता है वो बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र और गंगा नदी के मिलने पर उसे वहाँ पद्मा नाम से पुकारा जाता है। तो किसके, गंगा और ब्रह्मपुत्र की, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्रायद्वीपीय भारत की निम्नलिखित नदियों में से किसका स्रोत अमरकंटक क्षेत्र है से? तो अमरकंटक क्षेत्र से नदी निकलने वाली नदियों के नाम मैं बता देता हूँ आपको। अमरकंटक से नदियाँ निकलती है, एक नर्मदा नदी निकलती है जो पश्चिम में बहती है। कहाँ बहती है? पश्चिम में। और दूसरी उसके साथ में निकलती है सोन, और तीसरी निकलती है गोदावरी। तो ये सोन और गोदावरी दोनों पूर्व में बहती है और ये पश्चिम में बहकर खंबात की खाड़ी में मिलती है, और ये दोनों गंगा में मिल जाती है सोन नदी। तो आगे जाके सोन नदी कहाँ, यूपी में, बिहार में जाके गंगा में मिल जाती है, और जो गोदावरी वो साउथ में चली जाती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सोन, महानदी और नर्मदा, ये तीनों अमरकंटक से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूची एक जल विद्युत परियोजना को उसके स्थान के साथ सुमेलित करना है। जो जल विद्युत परियोजना है उसका स्थान कौन सा है उसके साथ सुमेलित करना है। तो बाली मेला का जो है वो बाली मेला का जो स्थान है वो उड़ीसा है।
जो कोयना है वो महाराष्ट्र में है, तो इसका तो सामने ही है। कुंडोह जो है वो तमिलनाडु में है, और जो सलाल है वो जम्मू कश्मीर में है। तो इसका वो कूट हो रहा है हमारे पास तीन दो चार एक, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी गंगा नदी की पूर्वी सहायक नदी है? पूर्वी सहायक नदी बताना है हमको। तो इसके बाद हमारा ऑप्शन है गंडकी, कोसी, घाघरा और महानदी। इसका सही आंसर हो जाएगा हमारे पास कोसी, जो बी है वो गंगा की पूर्वी सहायक नदी है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? हमें सही सुमेलित युग्म बताना है। ग्वालियर बेतवा, बेतवा नदी ग्वालियर से नहीं निकलती है, ये जो ग्वालियर से नहीं निकलती है। उसके अलावा धौलपुर, चमली, झांसी, कैनो और कोटा बनासी। तो इसका अड़तालीसवें का हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जो धौलपुर चमली यही सही है इसमें, क्योंकि ग्वालियर नदी जो में से ये ग्वालियर से बेतवा नदी नहीं निकलती है, बेतवा कुमरा गांव रायसेन से निकलती है। तो और ये धौलपुर से ही चमली नदी निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर निकल मिलते हैं। अगला क्वेश्चन है, भागीरथी और अलकनंदा में कहाँ मिलकर गंगा का निर्माण करते हैं? तो भागीरथी और गंगा कर्णप्रयाग, देवप्रयाग, रुद्रप्रयाग, गंगोत्री, तो देवप्रयाग में मिलकर गंगा का निर्माण करते हैं। अगला है, भारत की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो हमारे पास ऑप्शन है नैनीताल, सांभरी, सिसराम या चिल्का। तो भारत की सबसे बड़ी झील चिल्का है जो उड़ीसा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन, परमाणु ऊर्जा संयंत्र को उनके राज्यों के साथ सुमेलित करना है। जो परमाणु ऊर्जा घर है वो किस राज्य में स्थित है वो हमको सही ढूंढना है। तो नरोरा जो है वो यूपी में है, तो ए का क्या हो जाएगा चार, और कूट लिख लेते हैं। तारापुर जो है वो महाराष्ट्र में है, तारापुर हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर, तो ये इसका पाँच हो जाएगा। रावतभाटा जो है राजस्थान में है तो दो हो जाएगा। और जो कलपक्कम है वो तमिलनाडु में है, तो इसका हमारा कूट हो जाएगा चार पाँच दो तीन, तो ये हमें ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी महाबलेश्वर के पास से निकलती है? ऑप्शन है हमारे पास गोदावरी, कृष्णा, कावेरी या तापसी। तो कृष्णा नदी जो है वो महाबलेश्वर से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। झील को उसके राज्य के साथ सुमेलित करना है और नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके हमें सही आंसर बताना है। तो ऑप्शन है हमारे पास चिल्का झील, चिल्का का हो जो है वो उड़ीसा में स्थित है, तो ये एक का हो गया हमारे पास थ्री। और कोलेरू झील जो है वो आंध्र प्रदेश में स्थित है, तो इसका हो गया एक। जो सांभर झील है वो तो चिल्का झील जो है वो हमारे उड़ीसा में स्थित है, तो ए का हो गया, यहाँ लिख लेते हैं हम साइड में, ए का हो गया फोर। उसके बाद जो कोलेरू झील है वो आंध्र प्रदेश में है, तो बी का हो गया वन। जो सांभर झील है वो हमारी राजस्थान में स्थित है, तो सी का हो गया फोर। और वेम्बनाड झील जो है वो केरल में है, तो डी का हो गया वन, तो नहीं सॉरी टू, तो हमारा वो कोड हो गया थ्री वन फोर टू। ये कौन से ऑप्शन में है? तो इसमें ऑप्शन ही नहीं है इसका, तो इसका अलग से ये इसका सही कोड ये होगा थ्री वन फोर टू। इसमें गलत तो आंसर दे रहे हैं, तो ये आप याद रख लीजिएगा। चिल्का झील जो है वो उड़ीसा में है, कोलेरू आंध्र प्रदेश में है, सांभर राजस्थान में है और वेम्बनाड जो है वो केरला में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, जल विद्युत परियोजना नाथपा झाकरी किस राज्य में स्थित है? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर या मध्य प्रदेश? तो जो नाथपा झाकरी है जो हिमाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। रंजीत सागर बांध व्यास नदी पर बना हुआ है, दामोदर नदी पर हीराकुंड बांध है, जलाशय गांधी सागर चंबल नदी पर है। इनमें से कौन से कथन सही है? तो इसका हमारे पास ऑप्शन दे रखी है, इसने कोड में आंसर बताना है हमको। तो इसमें हमारा सिर्फ ऑप्शन तीसरा ही सही होगा, जो जलाशय गांधी सागर जो है वो चंबल नदी पर बना हुआ है, तो इसका ये सही हो जाएगा। जो रंजीत सागर बांध और ये जो दामोदर नदी है, ये दामोदर नदी पर हीराकुंड बांध नहीं है, हीराकुंड जो बांध है वो महानदी पर है, तो ये गलत हो गया। तो इसमें हमारा ऑप्शन तीन सही है, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? नदियाँ और उसकी प्रमुख सहायक नदियों के बारे में हमें मिलाना है। तो इसका हमारा सही आंसर क्या होगा वो देख लेते हैं। गोदावरी, पेरी, हसदो, तेलु, ये गलत है। महानदी की पूर्णा, पेनगंगा, बेनगंगा, कृष्णा की मांजरा, दुधाना, इंद्रावती, कावेरी की कमानी, हेमावती, अमरावती। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। कावेरी नदी की सहायक नदियाँ कबानी, हेमानी, अमरावती, ये सही है। अगला क्वेश्चन है हमारा, पश्चिम बंगाल में निम्नलिखित में से कौन सी हवा अप्रैल से जून के दौरान चलती है? अप्रैल से जून के दौरान नॉर्वेस्टर्स, तूफान, लू या गेले। तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा ए नॉर्वेस्टर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के मानचित्र में छायांकित क्षेत्र की औसत वार्षिक तापमान सीमा क्या है? तो 20 डिग्री सेल्सियस से नीचे, 20 से 25 डिग्री सेल्सियस, 25 से 30 डिग्री सेल्सियस या 30 से 35 डिग्री सेल्सियस। तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, 30 से 35 डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित क्षेत्रों पर विचार कीजिए। उत्तर पूर्वी मध्य प्रदेश, दक्षिणी पश्चिमी आंध्र प्रदेश, सौराष्ट्र। उपरोक्त में से कौन से क्षेत्र अर्ध शुष्क माना जाता है? तो अर्ध शुष्क जो है वो दक्षिणी पश्चिमी आंध्र प्रदेश और सौराष्ट्र को माना जाता है। तो तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, दो और तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पश्चिमी विक्षोभ के कारण शीतकालीन वर्षा होती है? पंजाब, केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक का तट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, पंजाब में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित चार अवधियों में से कौन सी एक उत्तरी भारत के अधिकांश हिस्सों में दक्षिणी पश्चिमी मानसून के वापस जाने से मेल खाती है? जून से सितंबर, अक्टूबर से नवंबर, दिसंबर से मार्च या अप्रैल से मई। तो उत्तर भारत में जो वर्षा होती है वो अक्टूबर से नवंबर में जो लौटता हुआ मानसून है उसके दक्षिणी पश्चिमी मानसून से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन अल नीनो की विशेषता है? यह अनियमित अंतराल पर होता है, यह गर्म पानी का वाहक है, इसमें खारा पानी कम होता है, इसका वायुमंडलीय समकक्ष दक्षिणी दोलन है। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके हमें सही उत्तर बताना है। तो इसके हमारे चारों ऑप्शन सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एक दो तीन चार, यानी कि अनियमित अंतराल में होता है, इसका गर्म पानी का वाहक होता है और खारा पानी कम होता है और इसका वायुमंडलीय समकक्षी दक्षिणी दोलन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थलाकृतिक इकाई गर्मियों में पहला मानसून प्रारंभ प्राप्त करती है? पश्चिमी घाट से हिमालय, मेघालय का पठार या पूर्वी घाट। तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा पश्चिमी घाट जो है वो पहली मानसून प्राप्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह मिट्टी जो सूखने पर सबसे ज़्यादा फटती है और सिकुड़ती है वह है तो जो काली मिट्टी, लाल जरजरा मिट्टी, रेतीली मिट्टी, दोमट मिट्टी। जो काली मिट्टी है ये सूखने पर सबसे ज़्यादा फटती है और सिकुड़ती है। इसे स्वतः जुताई वाली मिट्टी भी कहते हैं क्योंकि इसमें खेत को जोतना नहीं पड़ता है यह ऐसे ही, क्योंकि गर्मियों में जब ये मिट्टी सुखाती है तो इसमें बहुत बड़ी बड़ी दरारें पड़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है, कोड का प्रयोग करना है। तो मिट्टियों की दे रखा है, शुष्क मिट्टी, लवणीय, पीट मिट्टी और लाल मिट्टी। तो इसका हमारा पैंसठ का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, शुष्क का मृदा हो जाएगा, लवणीय मिट्टी हो जाएगी, पीट मिट्टी में केरल में पाई जाती है और लाल मिट्टी में मैसूर में पाई जाती है। तो इसका सही आंसर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। साइलेंट वैली का उष्णकटिबंधीय वन राज्य में स्थित है। साइलेंट वैली है उष्णकटिबंधीय वन वो किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, केरल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन आंसर कार्यक्रम और परियोजना मंत्रालय को बताना है। सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम, मरुस्थल विकास कार्यक्रम, बारानी क्षेत्रों के लिए राष्ट्रीय वाटरशेड विकास परियोजना।
तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, कोई नहीं, क्योंकि ये किसी का कोई मंत्रालय इसमें सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उत्पादन के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र बताना है हमें। तो किन्नौर में सुपारी ये सम्मिलित नहीं है, मेवात में आम ये भी सम्मिलित नहीं है, और कोरोमंडल में सोयाबीन ये भी सम्मिलित नहीं है, तो इसका भी ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा सिक्सटी नाइन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। स्टार्च के उत्पादन के लिए मक्का का उपयोग किया जा सकता है, बिल्कुल सही है। मक्का से निकाला गया तेल बायोडीजल के लिए फीड स्टॉक हो सकता है, यह भी सही है। और मक्का का उपयोग करके मादक पेय पदार्थों का उत्पादन किया जा सकता है, यह भी सही है। तो ये हमारा ऑप्शन वन टू थ्री तीनों सही है, option D right answer. Next question है, भारत में क्लस्टर बीन ग्वार पारंपरिक रूप से एक सब्जी या पशु आहार के रूप में प्रयोग किया जाता है, लेकिन हाल ही में इसकी खेती ने महत्व ग्रहण किया है। इस संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? बीजों से निकाले गए तेल का उपयोग बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक के निर्माण में किया जा सकता है, ये गलत है। इसके बीजों से बने गोंद का उपयोग शेल गैस के निष्कर्षण में किया जा सकता है, ये सही है। और इस पौधे के पत्तों में अर्क में एंटी हिस्टामाइन के गुण होते हैं, ये गलत है। और यह उच्च गुणवत्ता वाले बायोडीजल का प्राप्त है, ये भी गलत है, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत सबसे बड़ी बौद्ध आबादी वाला भारतीय राज्य है? यूपी, हरियाणा, गुजरात और महाराष्ट्र। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी महाराष्ट्र। देश के निम्नलिखित राज्यों संघ राज्य क्षेत्रों में से किस राज्य में एक में कुल जनसंख्या की पचास परसेंट से अधिक जनजातीय आबादी है? यानी कि किस राज्य में पचास परसेंट से अधिक जनजातीय आबादी है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह, दादर और नागर हवेली, हिमाचल प्रदेश या पुडुचेरी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दादर नागर हवेली में पचास परसेंट से अधिक जनसंख्या व जनजातीय आबादी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, धारीवाल पंजाब में के लिए प्रसिद्ध है सूती वस्त्र, ऊनी सामान, मशीन टूल्स या उर्वरक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऊनी सामान के लिए फेमस है। अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे पुरानी तेल रिफाइनरी इनमें से कौन सी है? तो भारत की सबसे जो पुरानी तेल रिफाइनरी है वो डिगबोई तेल रिफाइनरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंकलेश्वर के लिए प्रसिद्ध है कोयला खनन, तेल और प्राकृतिक गैस की खोज, लोहा और इस्पात उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग। तो इसका सही आंसर बताना है तो कोयला खनन, तेल और प्राकृतिक गैस की खोज, लोहा और इस्पात उद्योग और सूती वस्त्र उद्योग। जो अंकलेश्वर है वो तेल और प्राकृतिक गैस की खोज के लिए प्रसिद्ध है। कागज निर्माण का संबंध किस स्थान से है? शिमला, रामपुरी, टीटागढ़ या बरौनी। तो टीटागढ़ से कागज का संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय क्षेत्र में दो ज्वालामुखी द्वीप है? कवरती और न्यूमोर, बित्रा और कवरती, पंबन और बहरीन और नोकोंडम और बेरेन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सत्योत्तर का डी, नोकोंडम और बेरेन। झारखंड किससे सीमा साझा नहीं करता है? पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश से झारखंड सीमा राज्य साझा नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन राज्यों की चीन के साथ सीमाएं हैं वे है। ऑप्शन है हमारे पास जम्मू कश्मीर, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और हिमाचल प्रदेश। तो इसके चारों जो राज्य हैं, इन चारों राज्यों की इनसे सीमा लगती है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लक्षद्वीप की महाद्वीपीय अलमारियाँ प्रवाल भित्तियों के कारण उत्पन्न हुई है। पश्चिमी तट की महाद्वीपीय अलमारियाँ भ्रंश और जलमग्न होने के कारण है। तो इसके दोनों ऑप्शन सही है, तो ऑप्शन एक दोनों एक और दोनों सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे का कारखाना डीजल कंपोनेंट वर्क्स DCW कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है हमारे पास वाराणसी, पटियाला, पेराम्बुरी या कपूरथला। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पटियाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंदरी किस लिए जाना जाता है? एल्यूमिनियम संयंत्र, सीमेंट संयंत्र, उर्वरक संयंत्र या पेपर प्लांट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उर्वरक संयंत्र के लिए सिंदरी फेमस है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तान कीटनाशक लिमिटेड की एक महत्वपूर्ण कीटनाशक इकाई स्थित है? किस जगह स्थित है वो बताना है हमें। तो ऑप्शन है हमारे पास भोपाल, रसायनी, विशाखापट्टनम और चेन्नई। तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा रसायनी। रसायनी में इसकी कीटनाशक दवाएं की इकाई स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदुस्तान एंटीबायोटिक्स प्लांट कहाँ स्थित है? दिल्ली, मुंबई, ऋषिकेश या फरीदाबाद। तो मुंबई में हिंदुस्तान एंटीबायोटिक्स प्लांट स्थित है। रूप नारायणपुर किस लिए जाना जाता है? ऑप्शन है हमारे पास Hindustan copper plant, Hindustan cable factory, Bharat aluminium factory या भारतीय टेलीफोन उद्योग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option B, Hindustan cable factory. Next question है हमारा, एमआईजी इंजन कहाँ असेंबल किए जाते हैं? यानी जो मेग इंजन है वो कहाँ पर असेंबल किए जाते हैं? कोरापुट, नासिको, बनकलोर या ओजारी। तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा कोरापुट। कोरापुट में मेग इंजन असेंबल किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक नगर को उसके सूची दो उद्योग से सम्मिलित करना है। सूचियों को दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन करें। जो भद्रावती है वहाँ पर विद्युत मोटर्स के लिए ये है या स्टील के लिए है या रेलवे कोच के लिए है। तो जो भद्रावती है, भद्रावती विद्युत मोटर्स सॉरी गलत बता दिया मैंने, देखते हैं एक मिनट। भद्रावती, कोयम्बटूर, कपूरथला और सूरत। तो जो भद्रावती है वो स्टील के लिए फेमस है, जो कोयम्बटूर जो है वो विद्युत मोटर्स के लिए फेमस है, और जो कपूरथला है वो रेलवे कोच के लिए, और सूरत जो है वो जेम कटिंग, यानी तीन दो चार एक। हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सूची एक उद्योग को सूची दो केंद्र से सुमेलित करना और नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही आंसर बताना है। जो एल्यूमिनियम है वो रेणुकूट में है, हेवी इलेक्ट्रिकल्स जगदीशपुर में है, और पैरा पेट्रोकेमिकल्स जो है वो वडोदरा में है, और सूती वस्त्र कोयम्बटूर में है। तो हमारा ऑप्शन हो गया है दो चार तीन एक, तो ऑप्शन ए सही हो गया हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सूची एक खनिज अयस्क को सूची दो स्थान से सुमेलित करना है तथा नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही आंसर बताना है। तो जो बॉक्साइट है वो कोल्हापुर, मयूरभंज या नेल्लोर, शिमोगा है, तो बॉक्साइट का कोल्हापुर सही है। आयरन का बताना है तो आयरन का मयूरभंज सही है। मैग्नीज, मैग्नीज जो है नेल्लोर या शिमोगा, तो मैग्नीज जो है वो शिमोगा में पाया जाता है, और जो मीका है वो नेल्लोर में पाया जाता है। तो वन टू फोर थ्री, तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूची एक खनिज अयस्क को उसके स्थान से सुमेलित करना है तथा कोट में उसका आंसर बताना है। तो यूरेनियम का जो है वो सिंहभूमि में पाया जाता है, थोरियम जो है वो त्रावणकोर में पाया जाता है, और जो कॉपर है वो अनंतपुर में है, और बॉक्साइट जो है वो बेलगाम में है। तो थ्री फोर वन टू, तो three four one two option C सही हो गया हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, मिट्टी को नाइट्रोजन से समृद्ध करने के लिए बुआई के समय कौन सी फसल को प्राथमिकता दी जाएगी? गेहूं, सरसों, सूरजमुखी या ग्राम? तो इसका सही आंसर होगा जो ग्राम की फसल है उसको हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची एक खनिज को सूची दो राज्य से सुमेलित करना है तथा नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर बताना है। जो बॉक्साइट, अभ्रक, कॉपर, जिंक, और इधर है आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, राजस्थान। जो बॉक्साइट है, बॉक्साइट का सर्वाधिक उत्पादन जो होता है वो उड़ीसा में होता है, तो ए, ए का टू सही हो जाएगा। उसके बाद जो अभ्रक है, अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन आंध्र प्रदेश में होता है, और सी पे कॉपर का सर्वाधिक उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है, और जिंक का सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान में होता है। तो टू वन थ्री फोर, तो two one three four option B सही हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अगला, भारत के निम्नलिखित में से किस समुद्री बंदरगाह में प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है? यानी कि प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है वहाँ पर। तो हमारे पास ऑप्शन दे रखे मुंबई, कोचीन, मरमगांव या पारादीप।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा कोचीन में जो है प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उस क्षेत्र का पता लगाइए जहां कोई महत्वपूर्ण कोयला संसाधन नहीं है। आंध्र प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र। तो इसका सही आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सूची एक को सूची दो से सम्मिलित कीजिए, यानी कि जो जुड़े शहर और राष्ट्रीय राजमार्ग बताना है हमको। तो आगरा, मुंबई, वाराणसी, कन्याकुमारी, चंडीगढ़, मनाली और दिल्ली जयपुर। तो ये राज्य, ये जो रोड है ये किस नेशनल हाईवे का नंबर क्या है इसका वो बताना है हमें। तो आगरा मुंबई का जो है वो एन एच थ्री पर स्थित है आगरा मुंबई, या एन एच ट्वेंटी वन पे है, या एन एच सेवन पे है, या एन एच एट पे है। तो हमें इसका सही आंसर बताना है। जो आगरा मुंबई है, जो आगरा मुंबई जो है वो हमारे एन एच थ्री पर स्थित है, तो इसका हो जाएगा थ्री। और वाराणसी कन्याकुमारी जो है वो एन एच सेवन पर स्थित है, ये इसका सही सामने ही है टू। और जो चंडीगढ़ मनाली है वो एन एच ट्वेंटी वन पे, तो इसका हो गया वन। और जो डी वाला है दिल्ली जयपुर, ये एन एच एट पर ही है, तो three two one four, three two one four हमें कहाँ मिल रहा है? ऑप्शन ए में मिल रहा है, तो ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। अगला है, भारत का सबसे निचला बिंदु कौन सा है? कुट्टनाड, नंदा देवी, कन्याकुमारी या इंदिरा पॉइंट। तो हमें सबसे निचला बिंदु बताना है, तो इसका कुट्टनाडी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में ठोस बाढ़ बेसाल्ट की कई परतें हैं? जो ठोस बाढ़ बेसाल्ट है उसकी परतें किस क्षेत्र में अधिक है? डेक्कन ट्रैप, कश्मीर घाटी, शिवालिक रेंज या तीस्ता रेदागी। तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा डेक्कन ट्रैप। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा भारी वाहन कारखाने के लिए जाना जाता है? बेंगलुरु, कोलकाता, हैदराबाद या अवादी। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अवादी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे बड़ा पेट्रो रसायन परिसर है? महाराष्ट्र, गुजरात, असम या बिहार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गुजरात में सबसे बड़ा पेट्रो रसायन परिसर है, यानी कि जो पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स है जहाँ पर रिफाइनरियाँ स्थित है, जहाँ से पेट्रोल को शुद्ध किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत के सबसे अधिक मात्रा में उर्वरक का उपभोग करता है?
कंज्यूमर है, यानी कि जहाँ पर सबसे ज़्यादा उपयोग होता है खेतों में। ऑप्शन पास केरल, पंजाब, तमिलनाडु या हरियाणा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा तमिलनाडु जो है वो सर्वाधिक मात्रा में उर्वरक का प्रयोग करता है। तो धन्यवाद दोस्तों, ये आज का हमारा टेस्ट पूरा हुआ और हम अगले वीडियो में यूनिट फाइव का टेस्ट लेकर आएंगे। और इसी प्रकार आप अपना सहयोग बनाए रखिए तथा आपको अगर वीडियो पसंद आता है तो आप लाइक कीजिएगा और अपने साथी दोस्तों में शेयर कीजिएगा। अब हमें सिर्फ रिवीजन करने का टाइम बचा है दोस्तों, ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, हमें पच्चीस से छब्बीस दिन ही बचे हैं कुल हमारी एग्ज़ाम के लिए। उन्नीस जून को main M P P S C pre होने वाला है, तो आप रिवीजन कीजिए और टेस्ट लगाइए और अपना।